हेलो एवरीवन वेलकम तो अभी शेक्स इन्फो गोश्व मेर नाम है अभी शेक्स चौदरी मेटा पेस्पूप और मार्ग जकरबर का पूरा प्लान था मेटा को लेके कि क्या होगा कैसे होगा इंसान पहले उनके वियार हेड्सेट की दियूज आई थी फिर उनने वियार अभी लेटेस चल ला है वन तू तो लॉंच हो गया थे करके फिक्वेस्ट अभी प्रो भी आया है यह काफी प्रॉमिसिंग लग रहा है फ्यूचर को लेके क्योंकि इसमें आप गेमिंग कर सकते हो मल्टी टास्किंग कर सकते हो मीडिया देख सकते हो मैं तो अपनी इसेट की टेक्नोलजी एक तो इतनी महंगी है उतका जो 9999 डॉलर का है तो वह आपके 80-85 जार का हो गया शायद इंडिया में आपको और जादा महंगा पड़े तो अननेसेसरी अभी वियार टेक्नोलजी बहुत महंगी है अपको ने भी अपना वियार प्रोटक्ट इंडिया में 10 क्रोड़ लोगों ने ले लिया और वर्ड एक मिलियन लोगी ब्यार है लिमिटेट होते हैं इसके भी मार्केट उतनी बड़ी है नहीं बट फ्यूचर में जिस तरीके से यह लोग बता रहे हैं कि म्यूक मोशन सेंसर कि आप फिंगर के टॉच से चीजों को च में उतने हैं क्यों कि जिनके पास वैसा को यह 5 लाए केने उर्खट फिर अलिए लग हो से अलग हो मामीर पिरसे हो जाएगा गई से गरीब होशना यह सब्लकु आई देखें, ये VR headset की वीडियो और फोटो देखनें जितनी अच्छे लगती हैं, रियल लाइफ में ये उतना अच्छा होता नहीं है, क्योंकि वो तोना comfortable भी नहीं होता, आप बहुत देर पहनोगे, आपको अलग-अलग parts में issue होगा, यहां कान के पास issue होगा, यहां पे issue होगा, वो भले ही उसे जितना soft and cozy बनाते हैं, बट आपको चक्तर तो आए गई, क्योंकि रियल में आपकी body hill नहीं रही है, और mind को लग रहा है कि वो hill रही है, चल रही है, दोड रही है, तो जो imbalance हमारी body में है, इसको यह लोग नहीं समझ पा रहे हैं, इसको promote करते हैं, यह लोग क मार्क जकरबर्च को challenge भी कर रखा है, तो मार्क जकरबर्च के साथ कई issue है, उनको facebook उनका bad गया चल नहीं रहा है, उनके पास इतना data है, instagram, whatsapp और facebook को कि क्या करें, किसको बेज दें, इसको कैसे use कर लें, और futuristic भी बने रहना है, meta का इनका पूरा main basic था कि futuristic हो, उसमें एक world हो, VR world हो, जहां इनसान अपने एक movie देखनी चाहिए, आपको ready player 1, तो यह meta उसको उस तरीके से आपको यह दिखाना बताना चाहरा है, यह ready player 1 आपको उसकी भी एक link दे दूँगा, अपने description में, आप quest 3 की link दे दूँगा, मैं website की meta की, जहां से आप इसको free order कर सकते हैं, या order कर स आपते हो, अपने budget के अनुसार, बट मुझे नहीं लगता है, कि 50-60,000 उपए का वो अभी कोई बाइवे करने वाला है, तो आगे चलके future में देखते हैं कि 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 यह useful है, जिस तरीके से बता रहे हैं कि professional लोग इसे multitasking में लेंगे, वो भी देखना है कि इतना कहां तक यह practical है क्योंकि हां वो मैं मान सकता हूं कि हम लोग बैट के एक जगा desktop पे काम करते हैं, तो एक जगा बैट की VR headset पे भी काम किया सकता है, बट कोई company क्या कहेगी अपने employee से कि यह VR headset लो और यह remote लो और बैट के काम पर हो सकता है, वो game खेलना हो, क्या पता, multi-tasking हो दी है, तो कहाना सुम्राओ कुछ भी हो सकता है, तो अभी के लिए VR headset कहीं किसी दुनिया के कोने में कोई बहुत futuristic लोग सफेद और ग्रे कलर के कपड़े पहन के उसे यूज़ करने हो तो बात लगे, बट इंडिया में अभी वो इतनी जल्दी नहीं होने माला, तो आगे आने ले updates में देख चेक आउट कर लेना, वीडियो को जाधा से जाधा शेयर करें, लाइक और सबस्प्स्पाइब जबूर करें, तो मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो